हो है ? होग है ? हुँआ ! हो मैं ज्यान तिमिराम धस्य ज्याना एंजन शुलागेया च्यक्सोर उनमिलितम जेनतस्मेश्री गुरवी नमा गुरवी गुरचंद्राय राधिकाय यहिस्त दाले कृष्नाय कृष्न भक्ताय तद भक्ताय नमो नमा नम भक्ति विनदाय सचिदानन्द नामिने गौर सक्ति स्वरुपाय रुपाय नोग भरायते स्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द स्री अध्वैत गदाधर स्रिवासादी गौरु भक्त ब्रिंद को ह्री कृष्ण हरी कृष्ण कृष्ण हरी हरी क्रेक्ष्ण क्रेष्ण हरी हरी अ папcture फान एन्यों को आए थे नहीं प्रिया करेंड मैं एक कहгор कर सेट नहीं किया, मैं सेटाट क्रती हुआ अभी कॉछ ठांट कर यह वह जादा पैके अई यह नहीं दिद्धा कंप neighboring रहे हैं अया होगा है आपोगी बैट शारे कृष्णा सरब्रथम मेरे गुरुपाद बद्म नितलीला ब्रविष्णम विष्णम पाद हर्ष्टोधर सतरष्री स्री स्री मादभक्ति स्री रो स्री धांदिको स्वामी महाराजी के चरण कमल में अनन्त गोटि साश्टांग दन्वत प्रणाम करता हूं। भक्त्मिन ठागुरी जीцо का बताए ये को नहीं कहने भक्ति जगत कब भगीरत है। बले इनको भगीरतों के साथ में कुम कुदाहने दिया गए़ा है। जैसे स्री भगिरत ने गंगा को लाने के लिए उन्हें ने बहूत कष्ट किया है क्योंकि उनके जो पुर्बज थे स्री सगर महाराजी के दस अजार संतान थे इसलिए कपिलमुनी की अभिसाब से वो सब के सब जल करके राख बन गए थे कपिलमुनी जी के बोले यह कैसे पुर्बज उधार होगा वल उधार हो सकता है अगर गंगा जी को कोई जगत में अगर अवतिर न करा सकते तो इसलिए उनको बन समय अंसुमान दिली अधी बहुत बहुत बड़े बड़े राजा हुए गंगा को प्रसर्ण करने के लिए बहुत उन्हेंने कुशिश की लेकिन उसमें कोई सक्सेस्फूल नहीं हुए लेकिन गंगा जी को किसने संतुष्ट किया भगिरत है कले उनको फूर्वज लोग तो तपस्या किया था संतुष्ट क्यों नहीं कर पाए भगिरत संतुष्ट के इसे कर लिया कारणे हैं उनको फूर्वज लोग जब उनने पूरा घर ग्रियस्ति को करके जब प्रिद्ध हो गए तब उनने कोशिश किया गंगा जी को लाने के लिए लेकिन भगिरत ने किया गिया उनने बोले मेरे पूर्वज लोग दुखोखश्ट पा रहे हैं और मेरे सिंघासने में बैठी करें बिशेभोग और नहीं पहले मैं आपना पूर्वज को उतार क कि इन ने बच्पन में जाकर के उन्हें कटोर तपस्च्चा किया गंगा को अगंगा बी संतुस्ट्रों कि उनका आधना में क्यों ने इनका अराधना में क्यों उतांको फंड़ता ता कोई संसार की कोई जामला संसार का कोई जंजाल इनके हिर्दय में अभी नहीं हुसा एकदम प्योर हिर्दय था जब उन्हेंने भजने के लिए कोशेश किया मान एकदम घंगाज की चर्ण में मन लग गया लेकिन उनको पूरबज लोग पूरा घार गिरियस्ति करके जब एनरजी थे इसलिए इसलिए उनकी तपस्या मन एकाग्र नहीं था क्यों संसार करते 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 मन में पूरा जंजाल वैट गया और इनने भचपन से इसलिए प्रलादय ने बताए कौमार आचरत ब्राग्या बुद्धिवान बेक्ति को बचपन से प्रभु की भजन मे मन लगाते हैं कoken रते हैं है इसलिए उनने गंगा जी गों संतुष्ट की संतुष्ट करके जब गंगा। Jahre उनको न करेगा संक जी को उन्हें प्रस्त किया संकर प्रसं में आता संकर राजी हो गए उसल भगवान की चरणा हए लेकिन इतने कंगा जो आए संकर्जी पूरा जटा में उनने समा लिया ज़िए भगर्य 2 लेकिना जटा में पूरा समा लिए संकर्जी आपना जटां से थोड़ सी दे दिया नबत दीप में जंधु दीव ए इतने में पुरा है कि पूरा उन्हें गंगा को पान कर लिया वेगरत भी सब लिए पहां से निकली तो उनका नाम हो घानाभी है तर उन्हें लाग करके जन्तान कितनीय हजार सालों से वहां राक हो गई-वाँ पर कुछ भे नहीं था लेकिन इसको उपर में थोड़ी सी गंगा चली गई फूरा उनको पूरा उधार हो गया परसेसे उनको उधार हो गया जैसे श्री भगईरत ने पड़ी कष्ट से उन्हेंने गंधा पुलाई और स्री भक्ति जगत है है जएसे समुद्र में हाइट होता है इसलिए उसी तरह भक्ति जगत में भी जब कोई प्रचार प्रसार होता है सुर्वत्र जाती है फ्यरों भक्ति जब पर कर दिया उनको पहले बड़े दुरदिन था उसका इन देखा बोलते थे हम महा प्रुव का धारा है लेकिन इतने उल्टा-फुल्टा करता थे पाबाजी माताजी दल यह ते इसे कपड़ा पढ़ने करके बाबाजी माताजी दल सिगरेट फूंकते थे गंजा पीते थे इसलिए सहजिया आवल बावल नेडा नेडी मतलब है जितने अपसंप्रदा है अपसंप्रदा है लेकिन नाम क्या बोलते थे महापुरु के धारा के इसलिए लोग इसको देख करक नाक सिकुड़ाय करते थे थे इस यह महापुरु जगत में यहीं सिख्या देख लेगनी स्रुब भक्त मिन ठागुर जी आ करके फेर तो दो बारा ने भक्ति को अने हराब हरा की बक्ति को पुरा ने जगाए यहां भक्ति को जगा या इसलिए फेर इतना नहीं फैर उन्हन दिया की स्रिला भक्ति शिधानत सरश्थिगोस्वाइप्रभुपाद पुर्ण राक्ति यहीं महा पुरुष नहीं महा पुरु का जो भविश्यवाणी था पृथिवित आच्चेवत नगरा दिगड़ाम सरबत्र प्रचार आएवे मरनाम यह महा पृषिवाणी एक दिन और सहर सहर में मेरे नाम गुंजोटेगा और सब लोग प्रसन हो करके खूस हो करके मेरे नाम किर्टन करें यह था महापुरु का भविश्यवाणी को किसी ने संपुर्ण रूप में भविश्यवाणी को सार्थ कता गिया प्रभुपाद किया है यही महापुरुष्य ने किया है इसलिए यह फल है कति जो एक ब्रिख्य है एक ब्रिख्य का महत तो पता कब चलता है फल से अगर कोई आपेल का फल हो अंगुरु का ग्रेव का फल हो चिकुका फल हो भली रख उसको पानी दो उसको फिचाई गरवल कीउं भविश्यवाणी बड़ास उंतर फल देगा अगर कोई बबलु का पेड़ हो कांटा के काट दो जरूरत नहीं पेड़ का क्यों यह फल नही पाद इसका फाल हुए वह ऐसे एक फाल हुए जिसी फाल को सब लोग खा खा कर तिर्फत हो गए अभी हम यहां पर बैटे करके जब थोड़ी बहुत हरी चर्चा कर रहे हैं भगवान की किर्था अंकता और किसकी क्रिपा है एक क्रिपा है श्री लग भक्ति सिध्धान्त सर सद्वाइब कर अगर यह महाप्रुश्य जगत में नहीं आते जगत में जो हरी भक्ति थोड़ी बहुत हो जाता कि संतों हो जाता इतना आहिए धुनिया में नहीं रहता यह संसार दुनिया धे ना कि ऊ-बहुत हो रखे इसलिए दुनिया को रखे अभी चुक्के यहां पर हर देश में आटोम बोम सब देश में अगर जुद्धय चहड़े अगर पिसुस आँने चोड़े को भगवान कर रहे हैं उसाच को दुस्त्यתחस दिखा रहें अगर यह आटमबम गिरिगा तो मेरे भक्त लोग भी खतम हो जाएंगे लेकिन कृष्णा गीता में प्रतिज्ञां करते हैं और जो तुम प्रतिज्ञां करो मेरे भक्तों का विनास नहीं इसलिए आटमबम नहीं गिर रहा है इसलिए प्रहुपाद आये तभी जो थोड़ी बहुत हरी भक्ति दीख रहा है जगत में वह इनकी बज़े से यहीं महापरुस का बज़े से इन्होंने एस एसे उन्हेंने खूद तो प्रचार किया और एस एसे उन्हें सिस्चों को बनाय जान दुनिया में उन्हें पहिजए इसलिए काते हो महापरुस का जन्मस्थान से महापरुस जन्म हुए जैसे मूझ लेकर सकाव समें दो सक निकली नित्यांद और अद्वित आचार्जर पर उससे पहुत सका निकली रुपोगोस्वामी से नातनों गोश्वामी जीव गो स्वाहि महाराज स्वाहि महाराज निकले हैं पर उससे कौन निकले गवर गविंद महाराज निकले उससे पर भक्त वेदान सिल्लव नरायन को स्वाहि महाराज निकले फिर वो साखा बढ़ते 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 नहीं हाला नमें आगया और सशीगला घर में आग बैटिवेटिवेटिकर उरस्का खा रहे हैं इसलिए ख़िए स्रीला भक्तिवन्ठा गुरुजी किरिपा स्रीला भक्तिषिधान्त सरसुदिगोस्वाइद प्रभुपाद किरिपा है इसलिए नाक सिकुड़ाय करते ते सुन करके लेकिन इन्होंने आकर कि महा प्रभु का इन्होंने फेर पुनह प्रभाइत किया और जिसको अभी हम लोग थोड़ी बहुत कोशिश कर रहे हैं उसको फालो करने के लिए इसलिए भक्तिवन्ठा गुरुजी आये बड़े उल्टा-पुल्टा हो रहा था उस समय उस समय एक था बिश्य के सन भुबन स्वर में बहु जो गाव में जो थे ना गाव में प्रचार कर दिया में कृष्णा हों कलीजिग में लड़किया थी ना पूर्निमा कराथ सब के सब यहां पर आना तुम लोगों को साथ में रास करूँगा अभी सब के सब डर गए डर करके पूलिस को पास में गए उस समय भक्तिवनों ठा अगरों अगरों जोगी को समझाने के लिए को सिच्किया आ रही है कि अपने साधन भजन करो तूम रभर द्क तुम न बस्काहत ररी हो हुम भगवान सेवगे धास है जीव कुल ब्हसादं bedland मत करो उसने भक्षण्ष्णॅ कront में रास्ट शाँगा और निए आ पकर ने र साथ में पूलिस लेगे तो पकड़ो हंड कब करो जेल में डाल दो लेकिन जो उसको गए ना लेकिन बहुत बड़ा जोगी था उसको बड़े बड़े जटाई थी है सही से हिलाल लग जटा से आग निकलना सुरुआ लोग डरकर भाग गई इतने में भक्तिमान ठाकर को पता ह जो का साधन भक्तिमान ठाकर नीजे स्वयम जा करके उसको पकड़े और अपना केची से उसको जटा था न वो सारे चटे को काट दी और उसको हंड कप करके जल में डाल दो और उसको उनने जल में डाल दी फिर तो जल में सड़शडगर कोई पर भाग खतम हो गया जो उल्टा पुल्टा भक्ती प्रचार करने वालों उन्हें पुरा अबंद करके सुद्ध भक्ति धरा को उन्हें प्रभाइत किया और शुरी बिमला देवी को प्रार्थना की तो मुझे ऐसे एक संथान दो जो भविशत में तुमारी सुद्ध भक्ति को महाप्रभु का सु नाम रखे दिया भी मला प्रसाद इनका नाम रखा है भी मला प्रसाद इसलिए भक्तिमिनों ठागुरु को कहते हैं सब्तम गोस्वामी कितने हुए है भक्तिमिनों ठागुरु जी को उसी समय में जितने बड़े बड़े विद्वान थे सब मिल करके भक्तिमिनों ठागुरु का जो टाइटल दिया है यह सब्तम गोस्वामी को नाम दिये कितने महाप्रु छे गोस्वामी को उन्हें चारी आदेश दिया था यह छे गोस्वामी ने महाप्रु का चारी आदेश को पालने किया लेकिन वह चारी आदेश को सरी भक्तिमिनों ठागुरु भी पुर्णरुप में पालने करते हैं पहला उनका निर्देस किया भक्तिमिन कि श्री छे गोज्वामियों ने कृष्ण का सारे धाम को प्रकासित किया जैसे स्री ब्रंदावन में स्रवाकुंजो कहां नीदु उन्हें कहां गुबिन्दोगोपिनार्थ अन्यमाण जी कहां भगवान कहां कहां पर कैसे कैसे लिला की क्या कि प्रणिद द्थाम एक प्रकासित किया करने श्री लग भक्तिमिन ठागुरु है । गवर किर्टन गवर भक्ति जगत में श्री भक्तिमिन ठागुरु ने प्रकासित किया । इसलिए श्री भक्तिमेन ओठागूर जी समय रहते न्योंद, शुक थ स्त hij भजन गोटी आप लोगे कि वह नहीं पर, भक्तिमेन ओठागूर आएख तेबूल है अभी उनका पेन है और कासा ही है और एक भ्यान है जो किरशिनी का तेल में जो फ्यान चलती थी अभी भी होए है है वह पर देखे होंगे उसको पर चागर के भजन पुटरी में वहीं पर रख लेते थे कागज भी रहते था और इधार बैठी करके हरिदास्ट यह भक्तमुन ठाकोर तिन तिन लाग हरिनाम करते थे हरिनाम करते थे हरिन कागज रहता था हरिदय में जो स्फूर्ती होती थी फिर उनने गरंतर रूप में उसको प्रकास करते थे गरंतर रूप में लिखते थे जब भक्तमुन ठाकोर वहीं पर बैठी करके भजन कर रहे थे एट दिन उनने माया पुरुतारत में देखा बहुत बड़ा एक लाइट है बहुत बड़ा लाइट है उनने सबरे गई के बहुत है भरी नाम कर रहे फैर दोवार देखा वहां लाट य्याड कर नजर कि कहां से देख रहा है वहां पर य। इस पास में लाइड है सभर के लिए देखा वहां हँआं प्रिंधा मतलब तोलसी बन मतलब तुलसी की बढ़ए वही ब्रिंदा बने इसलिए वह समझ गए गुप्त व्रिंधा बने तब मुसल्मान लोग वहां कबर गार बना दिया था मुसल्मान लोग ने कहा देखो रात कोना अभी भी भूत यहां आते हैं और रात भरना हई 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 करते रहते हैं भक्त मिन ठाकुर ने समझ गया अध्याप यो सही लिला करे गौर राये कोनो कोन भाग्यवान देखिवार भाये मतलब अभी भी स्रीमान महाप्रभू अभी भी अपना परिकरण को लेकर यहां पर महाप्रभू अभी भी खिर्तन करते हैं निर्ते खिर्तन करते हैं इसलिए हई हई नहीं हरी बोल हरी बोल हरी बोल करते लेकर मुसल्म आ रहे ना उनको समझे में नहीं है इसलिए फिर उन्हें स्री जगनात्दास बावाजी महाराज को जब नहीं पाते थे उनको सेवक भीहारी एक टोकरी में उसका रख करके ले जाते थे जो वही पर ले गए जो चल भी नहीं पाते थे वह तो भी जोर-जोर चे हाथ उठा उठा करकि हैं नाचने लग गए और बोले मेरे महाप्रहु का यही जन्मस्तान है महाप्रहु सचिनानननगाउर हरी नहीं पर जन्म लिया नाचने लग गय को मकान के लिए भीती खानन की गई नेम खोदे वहांसे जगनात मिस्र जो अध्धक जब मुर्ती की सवा करते थे वहाँ से निचे भी प्र उडिला है इसलिए प्रमानित हो गया यही स्थान स्री चैतन्य महापुरु का जन्मस्थान है ईसलिए स्री भक्त मैं ऊठाकुर महापुरु सारे लीलास्थलीय को उनने प्रकाशित श्री को श्रीमनटागुर ने किया है महापुर का जितने लिलास तलिया मजाजा आगर के अभिधि समय जाते हैं भक्तमुन खार्गुर पहले से नित्यानंद प्रभु जीव गुस्वामों को लेकर गए फरे जीव गुस्वामी नरत मुस्यामान दस्री निवास को लेकर गए इसलिए बाद में स्रिल्व भक्त मिनुठा गुरजी सबस्थान को दर्शन किया और उसको बाद में स्रिल्व प्रहु पाद ने क्या किया पर जो परिक्मा हम देख रहे न इतना लोग परिक्मा कर रहे गई इतना परिक्मा मनबदी परिक्मा में पिछलवा गए थे ना कितना लोग थ अनोसरा काम किया किया उनको जतने को रचना करने के लिए सब्सक्राइब ने बहूत इसलिए उनका सबसे जो सुन्दर गरंता है है जय्व य्याव मानते शारी और में निचाट जितने अर्था हैं ब्रह्म हुे लें ब्रह्म au सब्सक्राइब करें दूसरा भागवत समझें जैवा धर्म के दिश्रेश करके जैवा धर्म में तीन उसमें पाठें प्रतम दूसरे और तिसरा और जितने सारे ग्रंथों को पढ़ो उसमें आपको तीन चीज मिलेगा बोलो समंध अभीध है और प्रयज़ इसलिए उन्हें तीनों ग्रंथों उन्हें तीन चीज़े को साथ में क्यों जीवा धर्म है जीवा असली स्वर्म किया है इसलिए दूसरे में अभीध है तो तो कि आपने भक्ति आमनाय प्रहत तहरीमियो परमम सर्बसक्तिम रसाबधीम जीवान कबलितान उसमें जो दस मूल है जिसमें दस मूल को उन्हें स्थापन किया है गुरु परम्परा किया जरूरत है जीव को ने है रस किया है भगवान को ने है इसलिए यह चीज़ को दस तत्तों को ने स्थापन किया और जीव का प्रयोजन किया है ब्रजभक्ति जी कर्ष्ण प्रेम है प्रयोजने तीनों ग्रंत में अध्भूत ग्रंत है इसलिए हमारी महाराज जी भक्त बेतान श्रुला नारायन को स्वाहिं महाराज हिंदी भासा में उन्हें ट्रांस लेशन कि महाराज बोलते थे सब्सक्राइब साथ बार पढ़ा उसको बाद में ट्रां बाद साथ इतना जल्दी उतर केसी दिताओं चुक्य मैंने यह जैवधर्म ग्रंत पढ़ा है मतलब अगर जैवधर्म ग्रंत को सही सही कोई पढ़ लिया ना पास कोई कोई प्रश्ण का एक्दम पटा पट उतर प्रश्ण करी नहीं सकते महां पर प्रश्ण है और उसका उ नाम होता है चेत दरपन मार्जन भव महादावागनी निर्वापनम स्रेया कहरव चंद्रिका वितरणम महाप्रुगाई जो स्लोग है एक एक उसमें एक स्लोग में उसमें आठ फल है और उसको एक एक जाम रूप में लेकर के चेत दरपन मार्जन कैसे होगा भव महादावागनी निर्वापनम स्रेया कहरव चंद्रिका वितरणम एक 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 जो आठ जो पिरियड है उसको साथ में उन्हें जोड़ करके उन्हें पूरा अश्ट जाम लीला उसमें बरना किया है और इनका एक ग्रंत है चैत ओगरने नहीं चिंतामणी मतलब जो मागो उससे आपको वही मिलेगा इसलिए उन्हें नहीं नाम चिंतामनी में सुद्ध नाम किसको कहते हैं नामा भास किसको कहते हैं चाया नामा भास किया है प्रतिविंब नामा भास किया है नाम अपराद किया है उसको बड़ी सुख्म रूप में बहुत सुख्म रूप में गरंतम उन्होंने विविचना किया है और यह गरंता जिसका नाम सरना गत टीज़ंगति कितना तरफ का छू तरफ है जो छे तरफ है तरफ है। अपना जीवन के अपलाई क्या खरने की उसको रहें तरफ है। पर उसको पर विच्छे साथ भजन लिखे पर गोप्तुर्त गर्ण का था भगवान ही हमारी पालने करने वाले उसमें कैसे जीव अपलाई करेगा उसको पर एसे छर्णागती अब अद्भूत गर्णत है इसलिए के ते सड़ंगा सर्णागती है विजाहर तहर प्रार्थना क भगवान सुनता है यह अद्भूत गर्णत लिखे दूसरा है किर्तन का कल्यान कल्पतरू जीव का कल्पतर मतलब जो मागो वही मिलता है कल्यान कल्पतरू जीव का कल्यान कैसे होगा वो कल्प प्रिक्ष सद्रिश वो गर्णत है और रोज-रोज हम जो भजन गाते हैं क्या जया राधा माधा भाव जया कुंज विहारी इनकाई बजाए जया सोमतिनांदना ब्रजाबरनागरा गोकुलरा अंजनकाना इसके दुपरा किरितने में उनकाई किरितने करते हैं जब हरी नाम का महिमा विभावरी सेस आलक प्रभेस निद्राचारी उठाजीब बोला हरी हरी मुकुंद मूरारी रामकृष्णा है अग्रीब पुरा भगवान का नाम को देदेगर अध्भूत किरितने किया और एक किरितने बोलते हैं भगवान का नाम कितने भगवान का नाम कितने स्वरूप हैं पूरा प्रभु का नाम और एक पुड़ा सुंदर उन्हें भजन लिखा हरी नाम की महिमां जया जया हरी नाम चीदानन्दमरित धाम परतत्व खराकार यह भजन में पूरा हरी नाम को कैसे करने चाहिए इस अध्बूत भजने और एक हरी नाम में कितने सक्ति है इसलिका प्रका पूना धिखाय नाम वगोँ जया सक्तों सब्सक्राइं, पहले कैंकुर होगा, पर उसमें दोपता होगा, पर उसमें तहीनीय होंगी, फ़र धीरे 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 देल लत्ता बढ़ीजी किषिये, पहले उसमें पूल नहीं भी नहीं, आलों Moving on, I will come on at home, भॉुपा नहीं करें सब्सक्राइण से अ inn़ल already, मतलब हरिनाम करते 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 हरिदय अनर्थ जानर्ष्ट होगा और एक दिन उनका नाम परिनाम से रूप दिखेगा फर लीला परिकर पुरा के पुरा पुरा हरिनाम से सब कुछ मलेगा दॉद्य को जो चीज नहीं मिलेगी भक्त्मेन और था गूर्ण जिका किर्थन में पुरा किर्थन छड़ उनका किर्थन एको उक्ता प्रापति हो जाएगी एक लाइन पर Clearly फेक breaking वो. बास तुमको भगवत प्राप्ति हो जाए उन्हें सारे पुरान उपनिसाद सब सास्त का जो निचोड़ों को लेकर उन्हें यह भाजन रूप में अद्भूद भाजन रूप में इसलिए हमारे मंदरी में एक वैसनव सादू थे इतना स्लोग फ्रहुकल नहीं बोलते जब व किर्टन खल व्याक्या करो ना सारे उसके किर्टन में हैं उनका नाम था कालाचंद ब्रभू नाम चैने सुने हो मतुरा मठी में रहते थे कालाचंद ब्रभू यह भक्ति ब्रग्यान के सब्स्वाई महाराज का आसिरता पता नहीं आप देखे कि नहीं मेरे को बताए इसलि प्रार्थना किया विमुला देवी को पास में विमुला देवी आप तो जगर्नाजी को सकती हो मुझे ऐसे एक उपजुक्त संतान दो भवी सत्य में तुमारी भक्ति को प्रचार कर सकते भिमुला देवी के क्रिपा से भक्ति शिद्धांद स्रिला भक्ति बिन उठाक और उसे जगर्नात पूरी में इनकी सुपत्र रूप में जन्म ग्र प्रण करके सारे ग्रंतों को प्रचार उन्हें सारा दुनिया में किया है इसलिए तिसरा जो महाप्रव का उपदेश है कि सुद्ध भक्ति मार्ग को प्रचार कर सुद्ध राग मर्गी भक्तों को प्रचार कर इसलिए उन्होंने आ करके सुद्ध भक्ति को उन्हें प्रच अधार्म कbor़ ने करी कं दो रूप में को प्रचार कि हैThis Really रही और तरह तरहज़ाने कोई चाह पीदे डूटका खाते हैं कोई तंपाव खाते लेकिन थाकराव रवेना ने का शुथान हमएरे संप्रदा का तहर सी सब ईफ़ और शिगरेट फगुना इसे उन्हें पूरा इच्व चीज को विविजना किया है और उनका जो चौधा जो निर्दे से है विक्रहों को स्थापन करो इसलिए उन्हें गवर गताधर को स्थापन किया कहा पर चब घाट में और भहुत सारी जगा में उन्हें सुधत भकति धर्म को प्रचार और जगत में अच्छे तरसे प्रसार लूप को पर में बहुत बहुत सारे तैने इसलिए अभी हम जो थोड़ी बहुत भक्ती कर रहे हैं स्रुल्ब भक्ती नुठा गुर्जी के ख्रिपास ही हम लोग थोड़ी बहुत भक्ती कर रहे हैं हम सब के सब सरी भक्ती पील्मु था घृष म में viene हैं यहीं महा पुरस ने भक्ती की भगिरतों बलाए रहे प्रभुपाद को दिया प्रभुपाद को दिया तबी हम लोग थोड़ी बहुत हो भक्ती में अग्रसरोप आ रहे हैं, लिए संभव नहीं था इसलिए जर्म ती थी है हम सब को परोकृपा करें जैसे कभी ना कभी इनकी सुद्धारा में चलते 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 कभी इनक्यानुगत्य गुरुजी है भी कुल करने का सवा में तुर मंद शा गल्बद अवल्बशक्री बात्रका सन्त भाईवचिण वियर्ट तक्षानपा बने भो बैस ने प्छु नमौन मम् कि इनती बहुत कथा अलादी अबि考त सेंसे पर सफभलत अब